देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को नए संसद भवन का उद्घाटन किया, जिस पर मुरादाबाद से सपा सांसद डॉक्टर एसटी हसन ने सवाल उठाए हैं। मीडिया से बात करते हुए एसटी हसन ने कहा कि आज लोकतंत्र कहां बचा है, भाजपा सरकार हर चीज का राजनीतिकरण कर रही है। क्या लोकतंत्र में ऐसा होता है कि बिना विपक्ष के संविधान के मंदिर का उद्घाटन हो जाए? सपा सांसद ने आगे कहा कि संसद का पिछला सत्र क्यों नहीं चला, इसलिए कि तेरह लाख करोड़ का जो घोटाला सामने आ रहा था उसकी हमने जेपीसी की मांग की थी। क्या अडानी और सरकार एक हैं? वहीं संगोल के सवाल पर उन्होंने कहा कि संगोल राजतंत्र का प्रतीक है, जबकि लोकतंत्र का प्रतीक संविधान है। लेकिन अब लोकतंत्र है और राजतंत्र खत्म हो चुका है, इसलिए संविधान लाना चाहिए था। सपा सांसद ने कहा कि संगोल पर लगी मूर्ति का हम विरोध नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये लोग भोले भाले हिंदू भाइयों को मजहब के नाम पर गुमराह कर रहे हैं। इस दौरान पहलवानों के सवाल पर एसटी हसन ने अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि उन लोगों ने देश का मान सम्मान दुनिया में बढ़ाया है, फिर भी एक आदमी की वजह से उन पर इतना जुल्म कर दिया गया। प्रदर्शन करना उनका अधिकार है, लेकिन हिटलर शाही दिखाते हुए उनके तंबू उखाड़ दिए गए और पहलवानों को खींचते हुए ले गए, जिसमें कुछ पहलवानों को चोटें भी आई हैं। क्या ये राजशाही नहीं है? आप देश को किधर लेकर जा रहे हैं? इसके लिए आने वाली नस्लें आपको कभी माफ नहीं करेंगी।
टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस हो चुकी है। तो जनतंत्र कहाँ है? पहलवान एक महीने से बैठे हैं। आपने उन्हें अब अरेस्ट कर, अभी तो कह रहा हूं ना, उन्हें अरेस्ट कर लिया गया।
बैठे नहीं है
क्या ये डेमोक्रेटिक राइट नहीं था उनका? क्या आपने देखा नहीं कि किसानों ने इतना लंबा आंदोलन करा, कितने किसान मर गए, तब जाके कहीं आपके कान पे जूं रेंगी। पहले आपने कहा कि किसान के कानून जो हमने बनाए हैं ये किसान हित में है, बाद में आपने कह के हटा दिया कि ये किसान हित में नहीं है। आपकी तो किसी बात का इत्मीनान ही नहीं है, एक जगह आप रहते ही नहीं है। दूसरी बात यह कि आप हर चीज का राजनीतिकरण कर रहे हैं। डेमोक्रेसी में क्या ये होता है कि बगैर अपोजिशन के हमारे देश के संविधान का मंदिर के इनॉग्रेशन हो जाए, देश की सबसे बड़ी पंचायत का इनॉग्रेशन हो जाए, राष्ट्रपति जो देश का हेड ऑफ the state है, जो दोनों सदनों का अभिभावक है, उसको निमंत्रण भी ना दिया जाए, तो क्या प्रजातंत्र है? आपने देखा, हमने भी अपने बचपन में चे-, चेचक के टीके लगवाए थे। क्या किसी प्रधानमंत्री को लैब में जाते हुए देखा था? अगर कोविड के टीके हमारे वैज्ञानिकों ने बनाए और हम सब उनको मुबारकबाद भी देते हैं, तो प्रधानमंत्री क्यों गए थे? इसका राजनीतिकरण क्यों करा?
जब हम मार्स के ऊपर जा रहे थे, हमारा अभियान सफल होने जा रहा था, आप उस लैब में पहुंच गए, वैज्ञानिक बेचारे नर्वस हो गए और करोड़ों रुपए का, अरबों रुपए का अभियान खत्म हो गया, फेल हो गया। तो क्यों हर चीज की राजनीति कर रहे हैं? क्यों नहीं आज राष्ट्रपति जी को बुलाया गया? इसमें भी राजनीति, इसमें भी हर चीज में सियासत। देश डेमोक्रेटिक कंट्री है, प्रजातंत्र होना चाहिए था, यहाँ एक आदमी का फरमान नहीं चलना चाहिए। देखिए, आप इनके ड्रामेबाजी तो देख ही रहे हैं ना। सिंगोल लेके आए हैं, अब सिंगोल प्रतीक था राजतंत्र का, राजा महाराजाओं का परंपराएं थी। अब लोकतंत्र है, अब राजतंत्र खत्म हो चुका। जब लोकतंत्र आ गया तो इसका प्रतीक संविधान है, संविधान लाना चाहिए था। आप सिंगोल लगा रहे हैं, भोले भाले हिंदुओं को आप मजहब के नाम पे एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। ठीक है, उस पर छड़ी है, उसके ऊपर एक मूर्ति बैठी हुई है, वो उस पर हमें ऑब्जेक्शन नहीं है, हमें इसके राजनीतिकरण पे ऑब्जेक्शन है। राजतंत्र अब खत्म हो चुका है, लेकिन मानसिकता तो आपकी वही है। आप वैसे तो डेमोक्रेसी कह रहे हैं, लेकिन हमने पार्लियामेंट में देखा है बीजेपी के बेचारे सांसद, उनको जो फरमान आता वो करते हैं। यस और नो में पूरी पार्लियामेंट हमारे चार साल गुजर गए। मैं बेचारा जानबूझ के लफ्ज कह रहा हूँ, कह नहीं सकते हो। किसी की बीजेपी में हिम्मत नहीं है कि मोदी जी के सामने खड़ा हो जाए कि आप अगले उस अगली बार में मुझे प्राइम मिनिस्टर बनाया जाए। वो हिम्मत तो बता दें। बात करते हैं प्रजातंत्र की, लोकतंत्र की, आपकी पार्टी में ही नहीं है लोकतंत्र। ये इन लोग, ये वो लोग थे जिन्होंने देश का मान बढ़ाया था, सम्मान बढ़ाया था पूरी दुनिया के अंदर। आप अपने एक आदमी की खातिर आपने उनके ऊपर इतना बड़ा जुल्म कर दिया। डेमोक्रेसी, डेमोक्रेटिक राइट था उनका कि वो वहाँ पर आंदोलन करें, आंदोलन कर रहे थे वो, और आपने इंक्वायरी तक नहीं सेटअप करी और आपने उनको एक डिक्टेटोरियल तरीके से, हिटलर शाही के तरीके से उखाड़ के फेंक दिया और उनको ज़बरदस्ती खींच के ले गए। कुछ पहलवानों की चोट भी आई है, जैसा मैंने सुना है। क्या ये बर्बरता नहीं है? क्या ये वाकई राजशाही है? राज राजघराने भी ऐसे ही किया करते थे कि किसी का जन बच्चा कोल्हू में पिलवा दो, किसी को शेर के आगे डाल दो, किसी को हाथी के पैरों से कुचलवा दो। ये ही काम अब हो रहा है। अब अब गाड़ियों से कुछ कुचल देते हैं। चार किसानों को मार दिया गया था। एक आपको पता है कि गृह मंत्री के बेटे ने क्या हुआ। तो आप किस देश को किधर लेके जा रहे हैं? आने वाली नस्लें कभी आपको माफ नहीं करेंगी।